नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल Learn and Grow में आज हम बात करेंगे दिमाग के बारे में यानि कि इसकी प्रोग्रामिंग के बारे में तो आज का टोपिक हमारा रहेगा Program Your Mind देखिए जो हमारे दिमाग होता है वो हमें सक्सेस तक भी ले जा सकता है और जो दिमाग होता है वो हमें यहीं बैठे बिठाए भी रख सकता है यानि कि एक दिमाग है वो आपको कहता है कि नहीं आपको प्रयतन भी नहीं करना आप फेल हो जाएंगे और एक दिमाग आपको बोलता है कि नहीं आपको प्रयतन करना है आपको हर एक मुशीबत को पार करना है और स्ट्रगल को पार करके आपको सफलता प्राप्त करने है चाह है यह आपके विचार हैं दोनों ही कि मैं सफल हो सकता हूं या फिर मैं सफल नहीं हो सकता मैं ये कर सकता हूं या मैं ये नहीं कर सकता दीके सबसे पहले तो हमें अपने दिमाग के अंदर से कुछ ऐसी चीजें हटानी होंगी ऐसी distraction हटानी होंगी, जो हमें हमारे goal तक पहुचने से रोकती हैं तो हम कहते हैं न कि बड़ा goal set करो, लेकिन बड़ा goal set करने से पहले हमें ये भी तो पता होना चाहिए कि उस रास्ते पे मुसीबतें कितनी आ सकती हैं, और मुसीबते आएंगी ही, ये भी हमें के लिए कहता है, अगर आप कुछ काम कर रही है तो आपका दिमाग उस काम से आपको भटकाने की कोशिश करता है माल लिजिए एक छोटा सा एक्जामपल ले लिजिए आप सुबह उठके meditate करना start कर दीजिए आपका दिमाग आपको कहेगा कि इसका कोई फायदा नहीं है एक दिन से कुछ नहीं होगा, दो दिन से कुछ नहीं होगा इसके लिए तो सालों लग जाते हैं तो इस तरह के विचार आपके दिमाग में पैदा होते रहते हैं जो कि आपको उस meditation की state से उठाने की कोशिश करते हैं दिमाग आपका ही है, आपके लिए लेकिन वो काम नहीं कर रहा तो आपको दिमाग को अपने program करना होगा तागी ये आपके लिए काम कर सके आप जानते हैं, अगर नहीं जानते तो हम आपको बता देते हैं हम दो तरह के दिमाग की बात करते हैं एक तो होता है conscious mind जिसको हम चेतन मन बोलते हैं एक होता है subconscious mind जिसको हम अवचेतन मन बोलते हैं conscious mind होता है जैसे हम जाग रहे हैं जागरी तवस्था में जो हमारा दिमाग काम करता है जो हम सोचते हैं और subconscious mind जो है 90% गर हिस्सा होता है जो हमारा ताकतवर दिमाग का हिस्सा है अगर इस तक कोई बात पहुंच जाए तो ये उसको पूरा करने के लिए आपकी help करता है तो सबसे ज़रूरी है कि जो subconscious mind के अंदर हमारे बाते हैं उनको मजबूत करना आप देखिए subconscious mind के अंदर बातें जाती कैसे हैं देखिए आप बच्चपन से अगर आपने जब बच्चे थे आप तो आपने धेर सारी कहानिया सुनी होंगी भूद प्रेट की कहानिया सुनी होंगी या देवी देवताओं की कहानिया सुनी होंगी जिस भी चीज में आपका interest रहा होगा तो वो जो चीजे हैं आपके subconscious mind में छप जाती है इसी तरह से उससे related एक reminder जब पैदा होता है माली जी आप भूद प्रेट की कहानिया सुनते है तो अगर कहीं आपको अंधेरा दिखता है आपको सुनसान जगा दिखती है तो आपके दिमाग में क्या activate हो जाता है दर activate हो जाता है लेकिन अगर आप क्या है एक पूरे एक आस्तिक nature के हैं तो आप अंधेरा देखके किसको याद करते हैं directly भगवान को याद करते हैं और भगवान को बोलते हैं कि वो ही आपकी रक्षा करेंगे और रोशनी के उमीद आप करते हैं, ना कि अंधेरी के उमीद करते हैं, आपको डर नहीं लगता, आपको विश्वास होता है भगवान के उपर, तो दोनों के अंदर फरक होता है, अब दोनों विचार आपके दिमाग के अंदर ही पन पे हैं ये, कि एक डर है और एक आपका व आपके हैं लेकिन दोनों विचारों के अंदर balance नहीं होना चाहिए हमारा जो विचार है कि हम कर सकते हैं उसको इतना strong होना पड़ेगा कि जो नहीं कर सकते वाली चीज है वो मिटानी पड़ेगी हमें ऐसे सब्दों को भूलना पड़ेगा मैं नहीं कर सकता यह मुश्किल है य मुझे इन मसीबतों के पाल करके सिर्फ अपने गोल तक जाना है तो आप उस गोल तक जरूर पहुंचेंगे आप अपने दिमाग का यूज कर लिजी अपने लिए या फिर कोई और यूज करेगा आपके दिमाग और आपके skills का अपने काम के लिए तो दिमाग ऐसा है कि या नहीं होता, वो भी आपकी तरह ही होते हैं, अगर आप कहेंगे कि नहीं उनमे ये वाली skill थी, ठीक है उनमे थी, लेकिन उन्होंने कभी भी इस चीज को अपने दिमाग में नहीं आने दिया, कि वो ये नहीं कर सकते, आप age factor को बीच में ले आते हैं, आप family factor को बीच में ले या नहीं हो सकतेair लेकिन जो लोग इसके उल्टा सोचते inclusive इन्हीं सारी Factor's को भूलके अपनी strength पर मजबुती से उन पर पकड बनाते हैं अपनी strength को मजबूत करते हैं ओर मजबूत करते हैं और इसकेल को बढ़ाते रहते खुद ठोकर मत खाएं, दूसरे अगर ठोकर खा चुका है तो उससे सीखें, ऐसा नहीं है कि उसी पत्थर से आप भी ठोकर खाएं, आप उससे सीखें चलें, तो प्रोग्राम करने का क्या मतलब है बचपन से बड़ा होने तक जो लोग आपके अंदर डालते हैं कि आप ये न पुरानी जो चीज है जब तक आप उसको नहीं हटाएंगे तो नया बीज भी वहाँ जनब नहीं लेगा, तो पुराने चीजें आपको हटानी होंगी, और नया बीज इस दिमाग में डालना होगा कि आप कर सकते हैं, और आप करके रहेंगे, इसतेरा के बीज आपको डालन पर काम करेंगे, तो इस तरह से जब आप सीखने की एक ललक आपके अंदर पैदा हो जाएगी या कुछ करने की ललक आपके अंदर पैदा हो जाएगी, तो आप success के बहुत करीब चले जाते हैं, जो मुसीवते हैं वो आती हैं लेकिन वो इतनी बड़ी नहीं होते कि आप उनको अवरकम नहीं कर सकते कोई भी ऐसा संगर्स नहीं है जिन से लड़कर जीता नहीं जा सकता तो आप लड़कर असानी से जी सकते हैं लेकिन लड़ना तो पड़ेगा अगर आप सोचते हैं कि मैं यहां बैटे बिठाए यहीं पे मुझे सहलता आके मिले तो ऐसा बिल्कुल में नहीं होगा जहां आप हैं आप वहीं बेरा जाएंगे दिमाग का यूज करना आप अपने लिए सीख जाएए नहीं तो हमने कहा वहीं कि जो दूसरे लोग हैं आपके दिमाग का यूज आपके ही खिलाफ करेंगे तो आपका जो तरक्की में अपना हाथ है अपने दिमाग का हाथ है तो उसका पूरा यूज कीजिए तो thank you वीडियो देखने के लिए और ज्यादा वीडियो के लिए आप मारे चैनल learn and grow पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं Thank you